तो आपको लगेगा कि जब हर हर मोदी घर घर मोदी का नारा हम लोगों ने दिया, कोई भी मोदी के खिलाफ बोलता था वो देशद्रोही घोषित हो जाता था, पर विरोध के लिए बिना बुलाई भीड़ वो गुजरात के राजकोट की भीड़ थी कि हम लोग आ जाएंगे 400 पार पार्लियामेंट के बाहर करेंगे, अब की बार दावा है हमारा राजपूत का, किसी तरीके से तोड़ने मरोड़ने काम करेंगे, मुंह तोड़ जवाब देंगे। अगर आप भाजपा में हैं तो राष्ट्रवादी है, भाजपा के बाहर है तो पाकिस्तानी है। पिछलंगू ले जा, लंगूर उठा के बिठा दिए हैं जो केवल पार्टी की टिकट से जीत सकते हैं। अगर हमें वापस से इस कलयुग में महाभारत करना पड़े तो दो दो हाथ करने को तैयार है, अगला कोई भी तैयार हमारे सामने आ जाए।
2024 का लोकसभा चुनाव सर पर है। 19 तारीख को पहला चरण है, 26 अप्रैल को दूसरा चरण है, लेकिन इन दो चरणों से पहले सियासत गरमाई हुई है, सरगर्मियां तेज हो गई हैं। जो राजपूत समाज है उन्होंने भाजपा के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और अब खेड़ा में एक महापंचायत है जो ठाकुर समाज राजपूत समाज करने जा रहे हैं। उसी महापंचायत का नेतृत्व करने के लिए करणी सेना भी जुड़ गई है और करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष mahipal singh makrana भी हमारे साथ में हैं। अ, महिपाल जी, मेरठ क्रांति का शहर माना जाता है और यहाँ से जो है राजपूतों ने एक बहुत बड़ी लड़ाई शुरू कर दी है भाजपा के खिलाफ। ये वही समाज है जो भाजपा के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर लंबे समय तक चला था, एक बड़ा सफ़र था। लेकिन जो 2024 का लोकसभा चुनाव है, आखिर क्या वजह रही कि समाज इतना ज़्यादा खफा हो गया भाजपा से और अलग होना पड़ा और महापंचायतों का दौर शुरू हो गया?
देखिए ऐसा <clears throat> पिछले 3-4 साल पहले, 5 साल पहले जाएंगे आप तो आपको लगेगा कि जब हर हर मोदी घर घर मोदी का नारा हम लोगों ने दिया, आ, BJP का हर एक जुमला कोई बनाया गया तो कहीं ना कहीं कोई क्षत्रिय बंधु के द्वारा बनाया गया। और आज से 3-4 साल पहले अगर किसी कोई भी मोदी के खिलाफ बोलता था वो देशद्रोही घोषित हो जाता था सोशल मीडिया में। और अब हम लोग पिछले साल डेढ़ साल से रेगुलर विरोध का एक वो झंडा उठा के, आ, शुरुआत हुई कैथल से, हमारे लाठीचार्ज हुआ युवाओं पर। और बात क्या थी, हमारे इतिहास का विकृतीकरण किया जा रहा है, इतिहास को तोड़ा मरोड़ा जा रहा है, इतिहास को खंडित किया जा रहा है। हमारी जायज मांगे थी। युवाओं पे लाठियां चलाई गई, कई युवा आपने देखे होंगे खड़े खड़े लठ खाते रहे पर उफ तक नहीं निकली उनके मुंह से कि जिन लोगों को हमने बनाया वो हम पे लठ मार रहे हैं, तो उनको सबक सिखाने का जो मौका है वो वोट की चोट है और सामने आ रहे हैं, समझ रहे हैं। अभी गुजरात में एक पुरुषोत्तम रुपाला करके एक वहाँ का एमपी BJP का अभी सिटिंग कैबिनेट मिनिस्टर है, राज्यसभा सांसद है वो, और अभी एमपी का टिकट वापस मोदी जी का बड़ी बड़ा करीबी है, बचपन का लंगोटिया है। उसने महिलाओं पर अभद्र टिप्पणी करी कि राजपूत महिलाएं तो अंग्रेजों के साथ उनका तो बेटी और रोटी का व्यवहार था, चरणों में गिरे रहते थे वो तो।
तो मैं आपके यूपी की धरती से मेरठ की उस क्रांतिकारी धरती के यहाँ से बोलना चाह रहा हूँ। मैं परसों वहाँ था, सात आठ दस लाख लोग स्वतः स्फुरित पूरे देश में इतनी बड़ी राजपूत समाज के किसी विरोध के लिए कभी कभी ऐसी भीड़ खड़ी नहीं हुई। हमने सम्मेलन किए लाखों लोगों के, अभी दिल्ली में किया, हमने जयपुर में किए, लाखों दस दस बारह बारह लाख इकट्ठे किए, पर विरोध के लिए बिना बुलाई भीड़ वो गुजरात के राजकोट की भीड़ थी। और हम लोगों ने वहां से तय किया अब की बार कमल का फूल हमारी भूल, क्योंकि हमारे युवाओं पे लठ अब नहीं चलने देंगे, अब बहन बेटियों की इज्जत पे आंच आने नहीं देंगे। उन ऐसे चुनिंदा लोगों को भेज रहे हो जिनके मुंह पे लगाम नहीं है और वो मोदी जी के करीबी हैं। मोदी जी बात कर रहे हैं हर दिन महिला सशक्तिकरण की, इस तरीके के तुम्हारे दोस्त हैं तो तुम्हारे मन में क्या है वो समझ में आ रहा है। महिला सशक्तिकरण के लिए तुम क्या करते हो हमारे समझ में आ रहा है, क्योंकि जब राजपूत की महिला की बात आती है, जब हिंदू हिंदू नहीं रहता, क्षत्रिय अलग होता है और पूरा हिंदुत्व अलग होता है।
तो मतलब ये जो लड़ाई है, जो केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम ने एक बयान जो दिया, उसके बाद में जो महिलाओं का गुस्सा भड़का, उसके बाद आपकी गिरफ्तारी हुई, तो ये लड़ाई जो पूरी पूरी है राजपूत समाज की, वो वहां से शुरू हुई है भाजपा के खिलाफ, यह माना जा सकता है।
कार्रवाई होनी चाहिए थी पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम रूपाला के खिलाफ, कार्रवाई हमारी हो रही है हमारे खिलाफ। इज्जत उसकी उसने उछाली हमारी महिलाओं की, उसके बावजूद प्रशासन हमारे हमारी पगड़ी को उछाल रहे हैं, हमारी टोपी को उछाल रहे हैं, जो हमारी इज्जत आबरू से बढ़कर है। यहाँ जान सस्ती है राजपूत के घर में, इज्जत महंगी है। इज्जत के लिए सर कटाएं, चार चार पीढ़ियां खप गई है। अगर कोई पगड़ी पे कोई आंच आए और पगड़ी की कोई बात आए और राजपूत हो, राजपूत चुप रहे, मुझे लगता नहीं उसमें राजपूत का बीज है, राजपूत का रक्त है। राजपूत का रक्त है तो बोलेगा और बाकायदा चैलेंज करेगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता सामने कौन है। लोग बोल रहे हैं सबसे बड़ी, इस विश्व की सबसे बड़ी पार्टी और उनके मुखिया उनके खिलाफ लड़ रहे हो। अरे हमने बनाया उनको, हमें मालूम है कहाँ से आए हैं, गोधरा कांड कहाँ से हुआ है, क्या नहीं हुआ, गुजरात क्या है, हमने बनाया है। और किसी की गलतफहमी हो कि हम लोग आ जाएंगे 400 पार पार्लियामेंट के बाहर करेंगे, अब की बार दावा है हमारा राजपूत का।
अच्छा, ये तो आपने यूपी में आके जो है महापंचायत में आप शामिल हो रहे हैं, लेकिन क्या लगता है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जो ये बिगुल बजा है वो राजस्थान तक भी पहुंचेगा और देश के हर कोने तक पहुंचेगा?
राजस्थान के हर एमपी का जो क्षेत्र है उसमें सांसद क्षेत्र में, संसद क्षेत्र में हर जगह शपथ ली जा रही है पानी का हाथ लेके, हाथ माँ भगवती के सामने करके। सीपी ये ओम बिरला आपके स्पीकर हैं, कोटा से आते हैं, कम से कम अब तक 30-35 बड़ी सभाएं होकर शपथ हुई है। सीपी जोशी से प्रदेश अध्यक्ष से मांगे, चित्तौड़ की धरती पे महिलाओं ने जौहर स्थल जाके शपथ ली है कि इनको हराएंगे।
और यहाँ आज यूपी में पश्चिम यूपी तक नहीं रहेगी, अस्सी की अस्सी सीटों तक जाएंगे। और राजपूत चार पाँच करोड़ है यूपी में, और हम दिखा देंगे हम कितने हैं। हमें बांट रखा है कि ये पूर्वांचल, ये फलान कर, ये छोटा राजपूत, ये बड़ा राजपूत, कोई राजपूत छोटा और बड़ा नहीं है। आह्वान करने आए यूपी की धरती पर, भूल जाइए तंवर है, तोमर है, चौहान है, राजपूत राजपूत है, क्षत्रिय क्षत्रिय है। और अब की बार हम दिखाते हैं, हमें अलग अलग बांटने की इनकी साजिशें कई सालों से चल रही है। ये चौहान आ गया, ये हमारे तंवरों के गांव में क्या कर रहा है, तोमरों गांव में क्या कर रहा है, वो भाटियों गांव में क्या कर रहा है, ये फलाना ढीकड़ के गांव में क्या कर रहा है। अरे मेरे भाई हैं, मेरे भाई भतीजे भांजे जो भी है मेरे हैं, मेरा खून है, और किसी तरीके से तोड़ने मरोड़ने काम करेंगे, मुंह तोड़ जवाब देंगे।
अच्छा, त्यागी समाज भी अब भाजपा से अलग हो गया है, उधर ब्राह्मण समाज ने भी अब हुंकार भर दी है, तो क्या आप सभी समाज अब एकजुट होकर भाजपा के खिलाफ जो ये लड़ाई है वो लड़ने जा रहे हैं? क्या आप सभी लोगों का एक गठबंधन होने जा रहा है?
परेशान सब है, बोल नहीं पा रहा है, गला टेटवा दबा रखा है इन लोगों ने। हिंदुत्व के नाम पर, आ, सबसे बड़ी बात तो राष्ट्रवाद के नाम पर भाजपा के खिलाफ होना पाकिस्तानी होना है। अगर आप भाजपा में हैं तो राष्ट्रवादी है, भाजपा के बाहर है तो पाकिस्तानी है, बाहर ही आता था ये, उसे आप मिले हुए हैं। उन शक्तियों के आप पोषक हैं जो देश को खंडित करना चाह रहे हैं। इनको पूछिए इन्होंने क्या क्या किया दस साल में। इन्होंने जो भी जुमला दिया हमें हाँ मिलाया, बात बहन बेटी की इज्जत की है। अब तक मुंह लटकाए बाकायदा इनके चरणों में बैठकर हम लोगों ने सेवा करी भारतीय जनता पार्टी की, दरियां बचाई। इनका बूथ का एजेंट कहीं भी, भी मिलेगा, राजपूत मिलेगा, लट खाता लट ठोकता है, तब BJP खड़ी हुई है। किसी की गलतफहमी हो, यहाँ जनरल वी के सिंह जी की टिकट काट दी, बृजभूषण सिंह को बीच में अधर में लटका दिया, प्रशांत सिंह को कुछ कर दिया, हमारे वहाँ और कई सारे नेताओं को तुमने लपेट दिया, ख़त्म कर दिया, बुजुर्ग लाइन पूरी ख़त्म कर दी, जो सीनियर थी, जो पॉपुलर थी लोगों में, उनको ख़त्म कर दिया गया है। ऐसे पिछलंगू ले जा, लंगूर उठा के बिठा दिए हैं जो केवल पार्टी की टिकट से जीत सकते हैं, नहीं तो पंच तो बहुत दूर की बात है, अपने मोहल्ले में उस वार्ड का चुनाव नहीं जीत सकते, उस समिति का चुनाव नहीं जीत सकते, तो मोहल्ले में छोटे मोटे काम करवाती है। चाहे कोई भी सीएम उठा के देख लो, यहाँ का जो हरियाणा का सीएम बना था खट्टर, कोई जानता था कि नाम कौन है? ये तो योगी जी खुद के दम पे आए हैं, इनको भी हटाने की साजिश है। इनको हटा।
मेरा अगला सवाल उन्हीं के ऊपर था और अगला सवाल मेरा ये है कि आपकी लड़ाई भाजपा से है, लेकिन भाजपा के जो मुख्यमंत्री हैं यूपी के, वो खुद ठाकुर समाज से आते हैं, योगी आदित्यनाथ। वो यहाँ पे पिछली सभा में आए भी थे और यहाँ पे संबोधित भी करके गए थे ठाकुरों को, उन्होंने साधने की कोशिश भी की थी। तो क्या उनसे भी बैर है या सिर्फ भाजपा से बैर है?
मोदी योग योगी कभी राजपूत थे ही नहीं, योगी राजपूत होते ही नहीं है। जिसने भगवा धारण कर लिया उसके लिए न क्षत्रिय है न दलित है, वो केवल हिंदुत्व का पोषक है, जो वो काम बखूबी कर रहे हैं। मुझे मालूम है पूरे देश में पद्मावत फिल्म का विरोध किया था पूरे देश में, हमारे लाठीचार्ज की हिम्मत किसी के माई के लाल में नहीं थी। यूपी में केवल लखनऊ में लाठीचार्ज हुआ क्योंकि वहाँ का सीएम योगी आदित्यनाथ था।
लोकेंद्र सिंह कालवी स्वर्गीय जो संस्थापक थे, उनकी बात हुई कि योगी जी लाठीचार्ज हमारे युवाओं पे कि अपराध नहीं करने दूंगा, विरोध कर रहे हो सबसे पहले मैं बैन करता हूं। उन्होंने बैन भी करी थी फिल्म को हमारे पक्ष में। तो उन्होंने बोला अपराध के शय पे नहीं, गलत तरीका नहीं। तो मैं उनको उसी दिन मान गया, मैं कि ये ना कोई राजपूत है, ना कोई बनिया है, ना कोई ब्राह्मण है और न ये कोई पंडित है, ये तो सीधा सीधा योगी है और जो अपने देश धर्म दुनिया को बचाने आया है। और मैं फिर बोल रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी के ही हैं। आपने बोला भारतीय जनता पार्टी, हम भारतीय जनता पार्टी के ही 99% तक का वोटर हैं। मैं जीवन में माँ भगवती का समय कांग्रेस का वोट नहीं किया है। अब ये बोल रहे हैं ना आजकल नए नए दलाल अभी 5-7 दिन से चल रहे हैं, ये कांग्रेस की बी टीम और फलान टीम है ढीका टीम है। अरे तुम्हारे ऐसी की तैसी यार, तुम कैसे क्या खा, खाना खा रोटी खा के आते हो, तुम्हारा टिकट कट जाता है, तुम निर्दलीय चुनाव लड़ लेते हो। और हमें बंधुआ मजदूर मान रखा है कि राजपूत आम राजपूत आम आम व्यक्ति को। हम पार्टी के थे, पर जो धर, जबरन धर्मांतरण इन लोगों ने किया उसके खिलाफ हम लोग हैं।
उसके खिलाफ है। तो इस बार का जो 2024 का लोकसभा चुनाव है, क्या समाज इस बार भाजपा से इतर जाने वाला है या फिर भाजपा में ही रहकर विरोध करेगा?
सबके सब युवा, इनको इनका चेहरा देखिए, सबके मन में कुछ कर गुजरने की क्षमता है। 2014 में हमने युग परिवर्तन किया था, 10 साल से रेगुलर कांग्रेस आ रही थी। किसी को लगता है कि हम, हम 10 साल से आ गए तो हमारा कोई बड़ा वो कोई युग आ गया हो। 10 साल से मनमोहन सिंह बन रहे थे, ये चुटकी भी नहीं लगाई, बहुमत से सरकार आई थी, लोगों ने सोचा नहीं था, लोगों ने सोचा सब मिली जुली सरकार बनेगी। यही लोग थे लाने वाले, यही युवा थे, चाहे राजपूत हो, चाहे पंडित हो, चाहे बनिया हो, चाहे ब्राह्मण हो, सब मिल के नारा दिया था हर हर मोदी घर घर मोदी। और हमारी बहन बेटी पे इज्जत आएगी, इज्जत आबरू पे बात आएगी। तुम्हें तेजस्वी यादव की मछली दिखाई दी जाती है कि मछली खा रहा था, कि हमारी बहन बेटी पे कीवी टिप्पणी दिखाई नहीं दे रही। 8-10 लाख लोग गुजरात में इकट्ठे हुए, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहे? गुजरात की चिड़िया भी उड़ती है ना, तो इनके भी पंख गिन लिए जाते हैं कि मोदी जी के उधर जाएगी, कितनी पंख वाली चिड़िया है, किस कलर की है। 10 लाख लोग नजर नहीं आए? सब नजर आते हैं, कान लगा के सुन रहे हैं। उनको मालूम है अब की बार राजकोट से निकली है। महाभारत हुआ था एक महिला के सम्मान में और उसी गुजरात की धरती से हुआ था। महिला अस्मिता के लिए अगर हमें वापस से इस कलयुग में महाभारत करना पड़े तो दो दो हाथ करने को तैयार है। अगला कोई भी तैयार हमारे सामने आ जाए।
तो आज जो है आप खेड़ा की महापंचायत में आए, खेड़ा की खे, एक मिनट, खेड़ा की महापंचायत में आप करणी सेना ने अपना समर्थन दे दिया है उत्तर प्रदेश के राजपूतों को।
करणी सेना ये लोग ही हैं, मैं नहीं हूँ करणी सेना। करणी सेना का मतलब राजपूत,
आप राष्ट्रीय अध्यक्ष हो गए, आज आप क्या संदेश देने जा रहे हैं उस महापंचायत में?
मैं यहाँ कोई मेरी संस्था को बढ़ाने घटाने उसका प्रचार करने नहीं आया। मैं मेरे भाइयों को कंधे से कंधा मिलाकर ताकत देने आया हूँ, जो यहाँ दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनकी मेहनत को बाकायदा बाकायदा परवान चढ़े हुए दिखे लोगों में, ये करने आया हूँ। किसी मेहनत का हक खाने नहीं आया हूँ। मैं कोई भी व्यक्ति जो यहाँ तैयारी कर रहा है, कोई भी समाज को जगाने का काम कर रहा है, उसकी ताकत बनने आया हूँ कि भाई कमज़ोर मत मानना खुद को, हम लोग तैयार हैं। मुझे तो कोई भाषण भी देगा दूंगा दूंगा नहीं दूंगा, मैं तो आम, आम राजपूत के बीच में जाके केवल ताकत बनूंगा कि आप लोग जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, आप लोग ही आवाज़ उठा सकते हैं। अखिलेश यादव जैसे लोग ट्वीट कर रहे हैं कि मुझे मालूम है इस क्रांति का जनक राजपूत ही हो सकता था। क्यों? अभी आपने बोला ना अभी आ, ब्राह्मण भी विरोध कर रहे हैं, बनिया भी कर रहा है, जो भी और कोई कई त्यागी समाज भी कर रहा है, करना सब चाहते हैं, मन में दबा रखा है बेचारों को। उनके नेताओं को ख़त्म कर दिया, दो चार लंगूरों को बिठा दिया जो उनको पूरा हैंडल करते हैं। अब हमने बोलना चालू किया, हमारे राजपूत समाज के चुनिंदा नेता बोल रहे हैं ये कांग्रेस की बी टीम है और करनी सेना तय नहीं करेगी समाज का क्या करना है। उन्हीं की कभी थोड़े दिन पहले टिकट करी, उनके स्वाभिमान के लिए हम ही लड़े और वो BJP के खिलाफ ही लड़े, तब उनको हमें बी टीम नजर नहीं आ रही थी। तब तो हम उनके लिए सारथी थे, भगवान थे, श्री कृष्ण के वंशज थे, समझ रहे हैं। तो जब खुद पे आती है जब तो स्वाभिमान जिंदा रहे राजपूत का, और पार्टी के पास तुम वापस चले जाते हो तो वहीं दलाली करने लगते हो। दलालों को माफ नहीं करेंगे। राजपूत समाज में जो भी दलाल है बाकायदा पर्दाफाश किया जाएगा, बताया जाएगा ये साले दलाल है, समाज में इनकी कोई वैल्यू नहीं है। और मानेंगे तो सामाजिक नेतृत्व की बात मानेंगे। राजनीतिक लोग बिकते रहते हैं हर दिन, और मोदी जी के वहाँ पूंछ लाते हैं, और पूंछ लाने वाले लोगों के अब गई दिन।
मेरा सवाल आखिरी बस यही है, आप क्या संदेश यहाँ से देने वाले हैं 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर कि क्या भाजपा को वोट करे समाज या किसी अगर दूसरी पार्टी को करे तो किस पार्टी की तरफ इस बार जाएगा समाज?
पहला संदेश तो ये है कि यूपी का हो चाहे उत्तरांचल का, बिहार का हो चाहे तमिलनाडु का, केरल से लेके ऊपर जम्मू कश्मीर तक, और यहाँ गुजरात से लेकर बंगाल सेवन सिस्टर्स तक, पूर्वांचल तक, हर जगह का राजपूत हमारा भाई है, बराबर का भाई है, कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है, कोई राजपूत नहीं, कोई राजपूत नहीं, कोई उत्तरांचली, कोई पूर्वांचली, कोई पूरबिया, कोई नहीं, केवल राजपूत है। और अब की बार राजपूत बाकायदा ताल ठोक के BJP से दो दो हाथ करेगा। अगर हमारी जो मांगों पे जो बात नहीं हुई, बाकायदा इन चुनावों में बताइए हम कितना हरा सकते हैं, कितना जिता सकते
मांग क्या है आपकी, ये भी बता दीजिए।
हैं। रूपाला की टिकट कटी नहीं, अभी इनका मैनिफेस्टो आया, ईडब्ल्यूएस के आरक्षण को केंद्र में सरलीकरण की बात करते हैं, हम बात करते हैं इनकी, समझ रहे हैं। हमारा नेतृत्व तो हर दिन कम किया जा रहा है। इतिहास के साथ जो तोड़ मरोड़ है उस पर ऐसी कौन सी ये एक सिस्टम बिठाना चाहते हैं, क्या चीज़ ये खड़ा करे जो उसको रोका जा सके, उस पर हमसे बात करती सरकार। तीन चार चीज़ें बड़ी मांगनी है। <coughs> मैं स्वाभिमानी कौम से आता हूँ, मेरे पास राजे रजवाड़े नहीं है। अब पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ पैंसठ में क्या इकसठ बासठ राजपूत रियासतें थी। हमने वो रियासतें दी कि इस भारत का निर्माण वो बेइज्जती कराने के लिए नहीं दी है, समझ रहे हैं? और अगर वो दी है, आप हर दिन क्षत्रिय को बेइज्जत कर रहे हैं, इस देश के निर्माण करने वाली शक्तियों को बेइज्जत कर रहे हैं, राष्ट्रवाद का हमसे परिचय पूछा जा रहा है, सहन नहीं करेंगे। सीधा सा है, इन बातों को, इन मांगों को ये सरकार जवाब दे, क्या कर सकती है, नहीं तो हराएंगे या हराने के लिए बैठे हैं, जो जिताने के लिए बैठे हैं तो लेट। आप देखिए लंबे चौड़े लोग हैं, कोई ऐसा तो नहीं कमजोर है, लड़ने में सक्षम है, हम लड़ने वाली कौम है। और जब अखिलेश यादव जैसे लोगों को हमसे ही उम्मीद है तो हमें तो उम्मीद पर कायम रहना ही पड़ेगा मेरे भाई।
तो मतलब इस बार जो है क्षत्रिय समाज अगर भाजपा के पास नहीं गया तो गठबंधन के पास जा सकता है, सपा कांग्रेस के।
देखो, इन लोगों को जहाँ पे हमें दिक्कत है वहाँ इन लोगों को हराने वाले हर व्यक्ति के पास हम जा सकते हैं। हम स्वतंत्र हैं, हम कोई बंधुआ मजदूर नहीं किसी का।
तो हमारे साथ में हमारे साथ में करणी सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष mahipal singh makrana जी थे। बेबाकी के साथ उन्होंने सभी सवालों के जवाब दिए। खेड़ा में महापंचायत को करणी सेना का संबोधन देने के लिए वो मेरठ पहुंचे थे। एक जो बड़ा संदेश क्षत्रिय समाज को वो यहाँ पे देने की कोशिश करेंगे, वो भाजपा के कितने पक्ष में जाता है और कितने विपक्ष में जाता है, और ये 2024 का जो लोकसभा चुनाव है किस करवट बदलता है, 4 जून को ये फैसला हो जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट राजेश शर्मा के साथ प्रत्युष शर्मा।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.